हाई फ्रेंद्स वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चानल तो अभी है बारिश का मौसम और बारिश के मौसम में गर्मा करम खिचडी खाने का कुछ अलग ही स्वाध होता है इस बारिश के मौसम में अगर आप लोग अभी तक खिचडी नहीं बनाये है घर में तो जटपत मेर रेसिपी देखिए और पटाफट अपने घर पे खिचडी बना लीजिए इसके साथ मैंने आलू फ्राई बेगन फ्राई और पापड़ भी किये थे तो चलिए देख लेते हैं कि खिचडी बनाने के लिए मैंने क्या-क्या यूज़ किया है मैंने लिया है वान टेवल स्पून जीरा, तीन इलाइची, तीन लॉंग, एक दाड़ चीनी, तीन सूखी लाल मिच, दो तेजपत्ता, वान टेवल स्पून जीरा धनिया और गोल मिर्च का पाउडर, वान टेवल स्पून हल्दी पाउडर, थोड़ा अगर जाधा येलो ट ये के लिया है ये टमाटर मैंने लिया है और वन टेबल स्पून जिंजर पेस्ट, और को कोकोनट को में ग्रेट करके ली हूँ अगर आप लोग के पास पीस है तो आप लोग यूस कर सकते है मेर पस घर पे नहीं था ये ब्हुस तर नहीं ता मेरे शुत सें sucks तो इस ए मै जोड़ा उबाल ली हूं एक मिनित के लिए उबाल के स्टेन आउट कर दी हूं योगी का सीजन नहीं है तो गोवी का इसमेल होता है वह ताकी चला जाए और उसके अंदर चुपीरा भी होता है वह भी निकलता है इसके बास मैं तेल गरम करके आलू गोवी और गाजर कमें फ् सब्जी में रिफाइंट ओल में फ्राइब कर लोगी अगर ऑईल नहीं बचा हुआ है सब्जी फ्राइब करने के बाद तो आप लोग वान टेबल स्पून घी में फ्राइब कर सकते हैं तो सुंदर एक स्मेल आता है इसके बात मैं चावल को भी थोड़ा फ्राइब कर प्राइब कर दो अलग से रख दो गए अब उसके बार अभी हम लोग मसाला पनें जब तक हमारा चावल पाई हो रहा है तब तक हम लोग थोड़ा मसाला पना लेते हैं मैं वान टेबल स्पून जिंजर पेस्ट लीते हैं उसके साथ मैं अलदी पाउडर और और अलदी सतर्वी तक हम युजय के रहा हैं तो अभी हमलोग का चावल प्राई हो चुका है तो अभी हमलोग की साथ में रखतेंगे और अभी हम लोग खिच्टी का मसाला बनेंगे मस्टर्ड ओयल लिया है और इसमें तीन सुखी लालमुच फ्राई कर लेंगे उसके बाद तेज पत्ता दे देंगे और लॉंग एलाइचिया दाडचिनी दे के फ्राई कर लेंगे उसके बाद 1 टेबल स्पून जीरा दे दे देंगे अब इसमें जो हम लोग मसाला बनाए थे जिंजर हल्दी पाउडर और जीरा धनिया और गोल मिर्च से वह पानी देखे उसको लोग डाल लेंगे इसके बाद हम लोग नारियल डाल देंगे नारियल अब यह मसाला डालने के पहले भी डाल के प्राई कर सकते हैं तो इसके आधार दे लिए मसाले के स्वाद अनुसर मसाले का नमक दे देंगे तो धुड़ा धक धक के पकाईंगे इसके बाद इसमें हम लोग टमाटर दे देंगे और उसको ढख के पकाएंगे जब तक थोड़ा ग्रेवी ग्रेवी कंसिस्टिंसी ना आ जाए अभी मैं एक हंडी में लगबग 2 लीटर पानी गरम कर रही हूँ आप लोग अपनी क्वांटिटे के हिसाब से पानी गरम कीजिएगा मेरे जितना क्वांटिटी मैंने लिया है तो लगबग 2 लीटर पानी मुझे लगएगा तो मैं 2 लीटर गरम कर रही हूँ अभी हम लोग इसमें जो चावल और डाल फ्राई करके रखे थे उसको हम लोग डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे पूरे मिक्षर के साथ पूरे मसाले के साथ अच्छे से हम लोग चावल और डाल को मिक्स कर लेंगे हंडी के पानी में जब तक ऊबल ना आए तब तक हम लोग ये चावल डाल का मिक्षर नहीं डाल सकते हैं तो हम लोग वेट कर रहे हैं कि जब तक पानी में ऊबल आ जाए अभी साइप में जो डिश बन रहा है ये एक स्वीट डिश है पिंगॉली में इसको ताले पोड़ा हो जब तो हम लोग चावल डाल पूरा मिक्षद के साथ रेडी है अभी हम लोग का हंडी का पानी गरम हो चुका है उबला चुका है तो अभी हम लोग ये मिक्षद धीरे दीरे इसमें डाल देंगे लग भग पंद्रा से बीस मिनिट लगेगा खिच्डी पकने में जोूनता ह अभी हम लोग जो फ्राइ किया हुआ है उसको डाल लेंगे और खिचडी को लगभग पकने में 15-20 मिनिट लेकिन फिर भी आप लोग देखेगा की डाल पकाए की नहीं जब तक डाल नहीं सीचेगा तब तक खिचडी नहीं पकेगी क्योंकि डाल सीचने के बाद खिचडी का क नमक अट करेंगे और वन टीस्पून शुगर अट करेंगे और दनिया पत्ता के बिना खिचडी का टेस्ट थोड़ा अधूरा रहता है तो मैंने उपर से धनिया पत्ता दे दिया है काटके और देखे लगभग खिचडी हम लोग का पक चुका है तो इसके बाद हम लोग इसमें वन टेबल स्पून घी देंगे और घी देने के बाद दो से तीन मिनिट हम लोग उबलने देंगे उसके बाद हम लोग फ्लेम आफ कर देंगे तो हमारा खिचडी रेडी हो गया उपर से मैंने धनिया पत्ता से गार्निश कर दिया है तो मेरा गर्मा गरम खिचडी विद आलू फ्राई बेगन फ्राई और पापड इस रेडी तो आप लोग यह रेसिपी जरूर घर पे ट्राई कीजिए एकदम प्रसादी स्टाइल खि झालू झालू झालू